हेलो स्टूडेंट कैसे हों आप सब आई सब आप सबडीक होंगे आज हम स्टार्ट करने वाले हैं प्रूफ आप kosung बहुए तो चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम क्वाड़ेटिक एक्वीशन का जो जन्छर वाम है ओ लेंगे A x square plus B x plus C is equal to 0 इसके बाद x square का जो टर्म है A इसको हमने सारे टर्म पे डिवाइट किया इधर B, इधर B और इधर B इधर A और A cancel तो हमाने पास क्या आए x square plus B by A x plus C by A is equal to 0 by A से 0 इसके बाद हमने constant टर्म C by A को right side पे shift किया फिर अगले step में x का जो coefficient है B by A B by A का half लिया यानि 2 पे divide किया तो हमारे पास क्या आया B by 2 A B by 2 A का square लिया और इसको दोनों side पे 8 कर दिया B by 2 A का square लिया और दोनों side पे 8 किया तो हमारे पास इधर खार्मून ना बना A plus B whole square बाया इसको हमने क्या लिखा x plus B by 2 A whole square is equal to इधर 4 A square और A का LCM लिया तो 4 A square और LCM को दोनों side पे multiply किया तो हमारे पास आया minus 4 A C plus B square हो इसके बाद इसको हमने order में लिखा B square को पहले लिखा और 4 A C को बाद में अगले step में square root लिया both side हो तो square root से square और square root कैंसल और यहां पे plus minus हुआ इसके बाद square root को B square minus 4 A C पे अलग लिखा और 4 A square पे अलग लिखा तो 4 A square का square root है 2 A इसके बाद अगले step में minus B by 2 A 2 Y A को right side पे shift किया तो एक हो minus B by 2 A इसके बाद 2 A और 2 A denominator सेम थे तो हमने सिंबल नॉमिनेटर को एड़ किया minus B plus minus B square minus 4 A C divided by 2 A तो यह हमारे पास हार रिक्वाइट क्वाड़िक पार्वूला तो प्रूब बहुत सिंपल था तेंक्स पार वाचिंग रहा हमारे लाऒूमिन計ग नॉमिन Pneको क्वाट हमपते नॉमिन